शायर और शहजादी एक वक्त का किस्सा है। मैं ये सब किसके लिए लिख रहा हूँ। ये सभी नजमे महबत के मुताल लिखी हैं। धर्कने रुख जाने के बारे में हैं। पहली निजर के महबत के बारे में। और ये सब के सब बेमानी लगते हैं। मैं महबत के बारे में कैसे लिख सकता हूँ। जबकि मैंने खुद एक मरतबा भी इसका एहसास नहीं किया जोरान बेरे दोस्त, तुम बहुत ज्यादा सोचते हो तुम्हें थोड़ा बे तकल्लूफ होने की जरूरत है बे तकल्लूफ? बे तकल्लूफ हाँ यही बात है, मुझे बेतकल्लूफ होने की जरुरत है मुझे बेतकल्लूफ होने की जरुरत है ओ, शुक्रिया, शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया परी-परी, तुमला जवाब हो मुझे बेतकल्लूफ होने की जरुरत है बेतकल्लूफ ओ, ये क्या हो गया? मेरे ख्याल से उसका दिमाग खराब हो गया. कहां जा रहे हो तुम? मैं, मैं नहीं मेरे दोस्त. हम, हम जा रहे हैं. क्या मैं पूछ सकता हूँ कि कहां? जोरान ने पैरी-पैरी को अपनी कोट की जेब में डाला और अपना बीफ केस लेकर अपने घर से चला गया. थाई टैनिक में आपका इस्तक्बाल है. ये पूरी दुनिया में सबसे बहतरी इन तफरी के जहाजों में से एक है. हम आपको ले जाएंगे उस फैले हुए दिल का शुमानी इलाके में. शुमाली इलाका फैला है रूस से दूर मश्रीक में स्टिफ बॉगन के शुमाली नार्वी तक. जियादे तर पूरा साल ये बर्फ में ठका रहता है. सिर्फ इन थोड़ी से अगर्मियों के महीने में हमें मौका मिलता है कि हम देख सके उन मुक्तलीफ नजारों को, नाया आप जंगली जानवरों बाशिन दोको और उन दल्चस्प लोगों को जो शुमाली इलाका हमें पेश करता है. पैरी पैरी का ठेटोरता हुआ सिर्फ जेब से बाहर जागता है. क्या हम शुमाली में जा रहे हैं? सच मुझ? हाँ. पर क्यूं? तुमने कहा था मुझे बेतक कुल लफ़ने की जरुरत है. याद है? तुमने उसे सच मान लिया? हाँ. ओ, ये सच नहीं हो सकता. लगता है वो फिर से सोने चला गया. अगले पाँच दिनों तक जहास चलता रहा. चलता रहा. छटवें दिन वो शुमाली पहुचा. अरे जुरान, तुम कहां जा रहे हो? क्या तुम बाकी के कुरू के साथ नहीं आये हो? नहीं मेरे दोस्त, मेरी अपनी ही मन्जिले मक्सूद है. पर मैं तुम्हारे साथ शामिल हो जाऊंगा, जिस दिन ये जहास चाएगा. ठीक है फिर, बेस्ट अफ लख. ओ, और सरदी न लगवा लेना, समझ गए? क्या हम उसे यहाँ छोड़ सकते हैं? घर वापस जाते वक्त. चुप रहो पेरी-पेरी. जौरान चला शुमाली पर चलते हुए अपने हाथ में एक नक्षा लिये. काफी देर चलने के बाद, वहाँ कुछ फासले पर एक इगलू था, जो नीले रंग का था. जौरान ने अपने नक्षे की तरफ देखा, और फिर मुस्कुराया. आओ पेरी-पेरी, मेरे लिए ढूंडो मेरी जिन्दगी की महभबत. जौरान इगलू में दाखिल हुआ, और उसने वहाँ देखा कि एक बुड़ी खातून आज के पास बैठी हुई है. बिल्कुल बीचों बीच, वो एक चुडैल थी, जिसका नाम था लेडी लागा. तुम कौन हो? और तुमने मेरा इगलू कैसे ढूंड लिया? खाला जान, ये मैं हूँ, आपका बतीजा, जौरैन. जौरैन? हाँ, और ये है मेरा तोता, पेरी-पेरी. खर, तारूफ सुनकर अच्छा लगा, तुम जाओ, शू. नहीं, मैं यहाँ आपको उसका नाम बताने नहीं आया हूँ. मेरा एक मसला है. हाँ? मैं एक शायर हूँ. मैं महबत के बारे में लिखता हूँ. और, और मैंने, मैंने कभी भी खुद महबत नहीं की है. ये सब मुझे बहुत ही गलत लगता है. तो मैं क्या कर सकती हूँ? अम्मी मुझे आपके बारे में कहानिया सुनाती थी, कि किस तरह से आपने सैकड़ों लोगों की जोडियां बनाई है, और कैसे आपने मदद की है लोगों की अपनी सच्ची महबत ढूनने में? ओ, अब मैं वो नहीं करती. महरबानी करके खाला, ये मेरी इलतिजा है. जिसने अपनी जवानी में कभी सच्ची महबत नहीं पाई थी. कोई भी निकाह का ख्वाहिश मंद उसके दिल पर काबिज ना हो सका और ना ही उससे मुतासिर कर सका. वो आये और चले गए के बाद एक आखिर में वो इतनी मायूस हो गई कि सच्ची महबत में उसे यकीन न रहा. उसका दिल ठंडा हो गया. इतना ठंडा कि उसका पूरा जिसम बर्फ बन गया. बाद श्चा ने बहुत से तरीके आजमायों से उसके वजूद में बहाल करने के लिए पर कोई कारगर न हुआ. आखिर में एक दानिशमंद फकीर के मश्वीरे पर बाद श्चा ने बहुत भारी मन से अपनी बेटी के बर्फ का बुद शुमाली में भीच दिया. यही है. ठीक है. मुझे यह बहुत पसंद आई बर्फानी दौर की इस शहजादी की कहानी, जिसे अभी तुमने संजीत की से सुनाया है. क्या तुम मेरा मजाग उड़ा रहे हो? इसकी बात मत सुनिये खाला. महरबानी करके मुझे और बताईए. यहां से कुछ फासले पर पैंग्विन का एक कबीला रहता है, जिने कहते हैं चेरिन्स. वो हमेशा खुश रहते हैं. उन्होंने कभी ये नहीं जाना कि आँसू क्या होते हैं. अगर तुम उन में से किसी को भी खुशी के आँसू बहाने पर मजबूर करोगे और उसे एक छोटे पत्थर पर किराओगे, तो तुम में आदा काम पूरा कर लिया होगा. और बाकी के आदे का क्या? खैर, अपने हाथ में वो पत्थर लेकर तुम्हें बर्फ के बुट के सामने इसहारे महबत करना होगा. पर तुम्हारा इसहार इतना ताकतवर होना चाहिए कि वो शहजादी के दिल तक पहुच जाए, बर्फ की तहें को चीरते हुए. फिर तुम्हें तुम्हारी सची महबत मिल जाएगी. अरे, सुनो, सुनो. क्या बात है? मेरे खयाल से हमारी पडोसन लाना बहतर इंतखाब होगा. वो तुम्हें बहुत पसंद करती है. और तुम्हें इन सब पत्थरों और बर्फ के बुतों से नहीं गुजरना पड़ेगा उसका दिल जीतने के लिए. पेरी पेरी. क्या? चुप रहो. आम, खाला लागा. इससे पहले कि मैं यहां से जाओ, मुझे आप से कवर एहसान चाहिए. जौरान और पेरी-पेरी तयार हो गए चेरिंग्स के इलाके में जाने के लिए. जब वे वहां पहुचे, तो उन्होंने जाना कि वो उन सब से घिर गए है. तुम्हें यहां क्या चाहिए? खेर, मैं आपके पास एक तोफा लेकर आया हूँ. एक तोफा? हाँ, यह रहा. इसे खुद देख लीजिए. पेंग्विन की सरगना ने तोफा ले लिया और जब उसने यह खुला, उससे निकला… हाँ, बोलो, बोलो, मैं सुन रहा हूँ. उसमें से निकला एक हैंग ग्लाइडर. वाव, एक हैंग ग्लाइडर? हाँ. पर ये करता क्या है? आप इसे क्यों नहीं पहन लेते और हुद आजमाते? पेंग्विन की सरगना ने उसे पहन लिया. अब भागो और उड़ो. और यही उसने किया. और अगले कुछ महीने में वो हवा में होता एक परिंदे की तरह उड़ते हुए. पुशी से सराबोर उसकी आँखों से आसू बह निकले. पेरी पेरी ने फौरण एक बर्फ का पत्थर उठाया और उन आसूं की बूनों के पीछे गया. ओ, ओ, हाँ, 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 पकल लिया. आसू की बून्द बर्फ के पत्थर पर गिरी और तेज चमकने लगी. पैंग्विन्स अपने सरगना की तरफ दोड़ी गई, जो खुशी-खुशी से उड़ रहा था. इस बीच, पेरी और जौरान उस बर्फानी बुद की तरफ निकल पड़े. जब वो उस जगहा पर गए, जहां वो बुद खड़ा था, तो उन पर दिलस्मतारी हो गया. ओ, ये क्या हो रहा है? ये बहुत आलिशान लगता है. जौरान मुस्कुराया और वो एक घुटने पर बैठ गया. उसने अपनी आखें बंद की और एक गहरी सांस ली. इसी पल ये वक्त यहीं ठहर जाए, इसी पल मेरी सांस यहीं ठिठक जाए, सिर्फ उसे पूरा करो जो हमेशा तुमने चाहा है. सब कुछ पीछी छोड़ दो और आगे बढ़ो तुम्हारे तुम्हारे दिल, तुम्हारे जहन और तुम्हारे जान की जानेब. मेरी मदद करो शहजादी, क्योंकि मेरे बस में कुछ नहीं है, वो शीशे की हदे दोड़ो और मेले लिए बाहर आओ, मैं यहां हूँ तुम्हारे लिए और हमेशा रहूंगा, बाहर आओ हे शहजादी, बाहर आओ बराए महरबानी, क्योंकि इसी पल उमीद है, वक्त ठहर गया होगा, और इसी पल उमीद है, ठिठक गई होगी मेरी सांसे, और मेरी खाहिशें, एक हलका सा हवा का जोंका जोरान को छू कर निकला, और उसी पल बर्ज की तहें चकना चूर हो गई, और उसमें से निकली शहजादी मिंटोसा, उसके गाल गुलाबी थे, उसकी आखें शबनमी और उसके बाल हवा में उड़ रहे थे, जोरान ने तारीफ में सजदा किया, पैरी-पैरी का मुझ खुला का खुला रहे गया, और जब वो खड़ा हुआ, तो शहजादी मिंटोसा जोरान के पास चल कर आई, दोनोंने एक दूसरे की आँखों में देखा, जोरान उने वो पत्थर शहजादी को पेश किया, वो मुस्कुराई और उसे ले लिया, अगले कुछ महीनों तक उन्होंने कुछ नहीं कहा, पर एक दूसरे की तरफ देखते रहे, ठीक है, मिशन पूरा हुआ, क्या अब हम घर जा सकते हैं? आगे क्या है? कैर, शहजादी मिंटोसा अपने महल में वापस आई, और बादशा इससे पहले कभी भी इतना खुश नहीं हुआ था, जोरान को तैनात किया गया, शाही फौज के जंगजू के ओहदे पर, और चल्दी ही दोनों का निकाह हो गया, एक शानदार दावत दी ग वो उस तक उड़ कर गया, हलो, कैसी हो, तुम्हारा नाम क्या है? मेरा नाम है फ्राइज, पोटिटू फ्राइज